Good morning, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अपने घरों में खुश होंगे Previous वीडियो में मैंने आप लोग को EBS में fruits name बताया था आज मैं आपको animals name बताऊंगी Animals name मतलब जानवरो की नाम तो यहाँ पर मैंने कुछ animals name को write किया है पहले मैं spelling के साथ आपको बताऊंगी और picture भी दिखाऊंगी आपको और आपको इसके हिंदी को भी बताऊंगी फिर मैं आपको write करना बताऊंगी ठीक है? तो यहाँ देखिए यहाँ पर जो मैंने animals name को write किया है मैं उसी के picture आपको दिखाऊंगी क्योंकि यहाँ पर कुछ है animals name जो बड़ा बड़ा है इसलिए मैं आपको अभी सारे animals name नहीं बताऊंगी कुछ छोटे animals के name को पहले मैं बताऊंगी इसलिए उन्ही के picture को मैं दिखाऊंगी तो यहाँ देखिए यह क्या है? डी ओ जी dog dog means कुता कुता तो आप लोग सारे बच्चे देखे होंगे dog means कुता यह है कुता अब देखिए यह क्या है? C-A-T cat cat means Billy बिल्ली आपके घर में आप लोग इसको बिल्ली को भी आप लोग सारे बच्चे देखे होंगे देखे हो ना बटा सारे बच्चों के घर में बिल्ली आती है दूद पीने के लिए तो cat means Billy आप देखिए यहाँ क्या है? G-O-A-T goat goat means बकरी मैंने आप लोग को क्लास में बताया था कि goat means बकरी और बकरी भी दूद देती है ठीक है? आप देखिए और बकरी को घास खाना पसंद होता है घ्रास खाना घ्रास खाना ठीक है? आप देखिए यहाँ यह क्या? C-O-W cow cow means guy गाय के बारे में मैंने आप लोग को बताया था कि गाय क्या, cow क्या करती है? हम लोग को milk देती है और milk से बहुत सारी चीजे बनाई जाती है और milk हम लोग को जरूर पीना चाहिए रोज मैंने आप लोग को बोला था क्लास में कि सुबह और नाइट में सूने से पहले आप लोग क्या करोगे? दूद मिल्क पीओगे इसमें सारे विटमिन्स होते हैं इसलिए हम लोग को क्या करना चाहिए? दूद जरूर पीना चाहिए मैंने आप लोग को क्लास में भी बताया था तो cow miss guy ठीक है? अब देखिए मैंने आप लोग को ये सारे animals name नहीं बताया है अभी और write भी अभी नहीं कराऊंगी जो छोटे-छोटे लायन लायन मिन्स शेर शेर तो बहुत ही ताकतवर होता है वो क्या करता है? मैंने आप लोग को बताया था ना क्या करता है वो क्या करता है? अनिमल्स को भी खा जाता है और आप लोग को पास नहीं जाना है नहीं तो क्या करेगा? वो खा जाएगा बाग भी क्या करता है animals को और आप भी जाओगे तो वो क्या करेगा मार देगा आपको ठीक है और ये क्या करता है ये भी animals को आ जाता है अब देखिए ये क्या है M-O-N-K-E-Y monkey मंकी में बंदर बंदर आप लोग सारे बच्चे जानते होगे और बहुत सारे बच्चे देखे भ मंकी में बंदर उसके बाद देखे ये क्या है आपको जब्रा जब्र मिस जब्रा ऑर मैं नहीं अब बताया है elephant, giraffe ये सब मैंने आप लोग को नहीं बताया है आप देखिए यहाँ d-e-e-r deer deer means hiran मैंने आप लोग को ये भी बताया था कि आप लोग ये आप लोग बेतला पाग गय होगे तो वहाँ आप लोग deer भी देखे होगे तो deer means hiran deer means hiran अब देखिए ये क्या है f-o-x fox fox means loomri loomri बहुत ही चालाप होती है ये क्या है fox fox means loomri तो ये मैंने आप लोग को बताया animal's name अब मैं आपको write करना सिखाऊंगी यहाँ पर मैंने animal's name को write किया है देखिए यहाँ है animal's name d-o-g dog dog means kutta cat cat means billy number three है g-o-a-t goat goat means bakri number four है c-o-w cow cow means guy number five है l-i-o-n lion lion means share number six है t-i-g-e-r tiger tiger means bug number seven है f-o-x fox fox means loomri number eight है d-e-e-r deer deer means hiran number nine है z-e-b-r-e zebra zebra means zebra ठीक है number ten है आपका m-o-n-k-e-y monkey monkey means बंदर तो यह सारे बच्चे जानते हो अब हम लोग यहाँ write करना इस्टार्ट करेंगे तो चलिए start करते हैं हम लोग यहाँ class लिखिए l-k-g subject write कीजे e-b-s और यहाँ write कीजे a-n-i-m-a-l-s animals n-a-m-e name जानवरों के नाम अब यहाँ पर आप लो write कीजे यहाँ date write कीजे 28, 4, 21 अब यहाँ write करते हैं हम लोग number 1 में है d-o-g dog dog मिन्स कुता ऐसी सुन्दर-सुन्दर writing में आप लोग write कीजेगा जैसे मैं हम write कर रही है ठीक है और बोल कर c-a-t cat cat मिन्स बिली g-o-a-t goat goat मिन्स बकरी c-o-w cow cow मिन्स गाय l-i-o-n lion lion मिन्स शेर t-i-g-e-r tiger tiger मिन्स बाग now next है आपका fox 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 मिन्स लोमडी number 8 है d-e-e-r deer deer मिन्स हीरन number 9 है z-e-b-r a zebra zebra मिन्स जेब्र number 10 है आपका monkey m-o-n-k-e-y y monkey monkey में बंदर तो ये मैंने आप लोग को बताया animals name आपको class में भी मैंने बताया है तो आप लोग इसको अपने e-e-e-e-s की copy में write कीजेगा animals name को और learn कीजेगा T-CAP THANK YOU